नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy में। मेरा नाम है संदीप ज्यानी। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों शाम के 10 बज चुके हैं और हमारा जो सब्जेक्ट है civil engineering वो हम पढ़ने जा रहे हैं। civil engineering के अंदर हम बात कर रहे हैं दोस्तों surveying की। तो surveying के अंदर आज हमारा जो टॉपिक है वो plane table surveying रहेगा। इसके साथ साथ दोस्तों और हम क्या कुछ पढ़ रहे हैं इसका जो थोड़ा सा एक हल्का सा एनालिसिस जो है वो आज हम बताते हैं। अगर बहुत सारे दोस्त जो हैं उनको ये दिक्कत होती है जो नए दोस्त ज्वाइन करते हैं कि हाँ अब तक क्या क्या चीज़ें जो है वो कवर अप हो चुकी हैं, कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो अपकमिंग है या अभी बाकी हैं, तो उसी अकॉर्डिंग आप जो है अपनी चीज़ें जो है मैनेज कर सकते हैं, आप अपनी पढ़ाई जो है उसको मैनेज कर सकते हैं दोस्तों। सो, पहली एक बात मैं आपको बता दूं कि Unacademy की जो स्पेशल क्लासेस हैं वहां पर आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी मिल जाएंगी, प्रैक्टिस सेशन मिल जाएंगे, लाइव टेस्ट मिल जाएंगे, आपको रिवीजन सेशंस मिल जाएंगे, तो वो आपको Unacademy की ऐप के ऊपर मिल जाएंगे। तो दोस्तों उनको एक्सेस करने के लिए आपको कोड यूज करना होता है। एक ये फ्री क्लासेस होती हैं, अनलॉक कोड जो यूज करते हैं आप वो संदीप डबल वन आपको यूज करना है। उसके अंदर दोस्तों अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो हम एनवायरमेंट इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं। एनवायरमेंट इंजीनियरिंग वन जो वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग वाला पार्ट है वो पढ़ रहे हैं, जिसके अंदर एक क्लास के अंदर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, एक में कन्वेंशनल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हम कर रहे हैं। सो, इसका जो टाइम है वो शाम को चार बजे छह बजे इन दोनों क्लासेस का टाइम है। Unacademy की आप, आप इंस्टॉल कर लीजिए और अगर आप फ्री क्लासेस देख रहे हैं तो अनलॉक कोड आप यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। इसके अलावा दोस्तों, इसके अलावा ऐप को आपको अगर आप वेबसाइट पे जाते हैं या ऐप के ऊपर जाते हैं तो कई बार आपको स्पेशल क्लासेस जो हैं जो ऑनगोइंग होती हैं वो आपको दिखती नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, नीचे स्पेशल क्लासेस में जाना है और स्पेशल क्लास में जाके सी ऑल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सी ऑल पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको सारी क्लासेस जो है वो आपको दिख जाएंगी। बाय डेट आपको दिख जाएंगी, बाय टाइटल, हर टाइटल के अंदर भी मैंने जो है डिटेल्स डाल, डाल रखी होती हैं। हर सब्जेक्ट जो शुरू होता है उसका session one, session two, session three, session four and so on. तो आप जो है वो पढ़ सकते हैं उसके अकॉर्डिंग। चलिए तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। Unacademy की ऐप आप ओपन करेंगे। ऐप ओपन करने के बाद आपको अपना गोल सेलेक्ट करना होता है। अगर आप Unacademy ऐप के ऊपर अगर आप सब्सक्रिप्शन मॉडल पर पढ़ना चाहते हैं और आपको तैयारी करनी है तो आपको अपना गोल सेलेक्ट करना होता है। आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप ssc एग्जाम्स की कर रहे हैं या फिर आप गेट और ईएससी की कर रहे हैं। फिर उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, वहां पर मेरी प्रोफाइल सर्च करनी है। मेरी प्रोफाइल पर आपको ये कोर्स जो है दिख जाएगा। आरसीसी का कोर्स ये कल से शुरू होने वाला है दोस्तों। न्यू बैच है, नया कोर्स है। ये आपको कल दो बजे 2 PM Unacademy की ऐप के ऊपर ये आपको मिलने वाला है दोस्तों। वहां पर आप मेरी प्रोफाइल जो है, मेरी प्रोफाइल संदीप जानी आप सर्च करेंगे, मेरी प्रोफाइल पर जाके आपको ये कोर्स दिख जाएगा। इस कोर्स पर जाके आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है कि आपको कितनी ड्यूरेशन के लिए सब्सक्रिप्शन चाहिए। तो सब्सक्रिप्शन का कॉस्ट आप देख सकते हैं दोस्तों, सिक्स मंथ्स फोर्टी एट हंड्रेड है आपके पास, ट्वेल्व मंथ्स सिक्स थाउजेंड है, ट्वेंटी फोर मंथ्स जो है सेवेंटी टू हंड्रेड है। तो प्रेफरेबली वन या टू इयर्स का सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, जिससे कि लंबे समय तक आपके पास ये कंटेंट जो है वो अवेलेबल रहे। After that you will be asked for a referral code. Do you have a referral code? तो रेफरल कोड आप यूज करेंगे Sandeep double one. Sandeep double one से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलेगा कि Unacademy की ऐप के ऊपर आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास देख सकते हैं ssc कैटेगरी के अंदर। डेली लाइव क्लासेस होंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस जो ऑलरेडी क्लास हो चुकी हैं वो आपको वहां पर मिल जाएगी, live mock test and quizzes जो हैं ये आपको मिलेंगे। तो जितने भी Unacademy आपके बेनिफिट्स हैं वो सारे आपको मिल जाएंगे if you use the code Sandeep double one. साथ ही साथ में दोस्तों वहां पर आपको क्रेडिट्स, जो Unacademy की जो स्पेशल क्लासेस आप देखते हैं उनसे आपको मिलते हैं क्रेडिट्स। तो इन क्रेडिट्स का इस्तेमाल करके आप टेन परसेंट और एडिशनल आप यूज कर सकते हो। So Sandeep double one plus credits use करके आप अप टू ट्वेंटी परसेंट तक डिस्काउंट जो है वो आप ले सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं सब्जेक्ट्स की, जो सब्जेक्ट्स हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं या अभी कौन से पार्ट्स जो हैं वो हम पढ़ने वाले हैं, इनकी बात करते हैं। अब <clears throat> वैसे तो सिलेबस मल्टीपल टाइम्स जो है ऑलरेडी कवर हो चुका है, यूट्यूब पे भी, प्लस पे भी, स्पेशल के अंदर भी। तो अगर इनको हम देखें, अभी रिसेंट की अगर मैं बात करूं, ट्वेंटी ट्वेंटी वाला जो एग्जाम है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो बिल्डिंग मटेरियल्स वाला पार्ट और कंक्रीट टेक्नोलॉजी वाला जो पार्ट है, ये दोनों पार्ट्स जो हैं ये प्लस के अंदर ऑलरेडी हो चुके हैं। ये क्रैश कोर्स नाम से आपको एक टाइटल दिखेगा मेरी प्रोफाइल के अंदर, crash course for civil engineering, इसमें ये दोनों आपको मिल जाएंगे वहां पर। इसके अलावा estimation and costing, estimation costing and valuation, ये अभी रिसेंटली ही हमने यूट्यूब के ऊपर पढ़ा है, ये हमने रिसेंटली यूट्यूब के ऊपर पढ़ा है। सर्वेइंग जो है ये अभी हम यूट्यूब के ऊपर कर ही रहे हैं, अभी जो हम पढ़ रहे हैं यूट्यूब पे चल रहा है ये हमारा सब्जेक्ट। सॉइल मैकेनिक्स की अगर हम बात करें दोस्तों, तो वैसे पहले जो है वो आपका यूट्यूब पे हो चुका था, लेकिन अभी सिविल वन जीरो वन जो यूट्यूब चैनल है यहाँ पर हमारा चल रहा है। अभी एक्चुअली दोस्तों स्मार्ट बोर्ड और जो स्टूडियो सिस्टम है उससे रिगार्डिंग थोड़ी सी इशू चल रहा है, इसीलिए हम ये सेशन भी अभी जो है यहाँ पे लैपटॉप से या क्रोमा सेटअप से चल रहा है। जैसे ही वो इशू फिक्स हो जाएगा उसके बाद क्लासेस जो है अपनी वो ऑनगोइंग हो जाएंगी। हाइड्रोलिक्स की बात करें, फ्लूइड मैकेनिक्स एंड जो हमारा हाइड्रोलिक मशीन्स वाला पार्ट है ये ऑलरेडी प्लस के ऊपर मेरी प्रोफाइल में आपको ये कोर्स जो है वहां पर दिख जाएगा। This is also done. Irrigation engineering revision वाला जो पोर्शन है वो तो स्पेशल क्लास में हो चुका है, रिवीजन के थ्रू अगर हमने उसकी बात की, या उससे पहले जब हम एस्टिमेशन पढ़ रहे थे तब हमने इरिगेशन इंजीनियरिंग यूट्यूब के ऊपर भी रिसेंटली किया था, तो ये भी आपको वहां पर यूट्यूब के ऊपर मिल जाएगा। यूट्यूब की क्लासेस कैसे देखनी है मैं एक बार फिर से आपको बताऊंगा थोड़ी सी देर में। ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो हाईवे इंजीनियरिंग हो गया आपका, एयरपोर्ट हो गया, एयरपोर्ट का बहुत छोटा पोर्शन जो है आपसे ssc में रेयरली एक आध सवाल कभी कोई आ गया तो आ गया। इसके अलावा रेलवे और हाईवे, मेजॉरिटी हाईवे, फिर रेलवे, कुछ पोर्शन आपका ट्रैफिक इंजीनियरिंग का जो है ये आता है। एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग पार्ट वन और पार्ट टू ये दोनों कंप्लीट हो चुके हैं प्लस के ऊपर, ये दोनों ऑलरेडी डन है। स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की अगर हम बात करें दोस्तों तो ये अभी अभी प्लस के ऊपर ये कंप्लीट हुआ है आपका। आरसीसी डिजाइन ये कल शुरू होने वाला है, ये कल स्टार्ट हो जाएगा आपका। और ये स्टील डिजाइन ये अभी हम करेंगे, स्टील डिजाइन पेंडिंग है। ट्रांसपोर्टेशन वैसे रिवीजन के फॉर्मेट में और वैसे हम बहुत बार कर चुके हैं, लेकिन फिर भी इसको अभी आगे नेक्स्ट सब्जेक्ट्स के फॉर्म में इसको हम शुरू करने वाले हैं। सो you can see कि कौन-कौन से पार्ट ऐसे हैं जो कंप्लीट हो चुके हैं, कौन-कौन से ऐसे पार्ट हैं जो अभी आने वाले बाकी हैं। ठीक है, सिविल 101 की क्लास दोस्त कोशिश करते हैं कल से शुरू हो जाए, कल शाम को 8 बजे से शुरू हो जाए। अभी एक्चुअली उसके अंदर नेटवर्क के इशू आ रहे हैं ना, तो उसके अंदर नेटवर्क आ रहा है, सारे ड्राइवर्स जो हैं उसके गायब हो रखे हैं। विंडोज दोबारा से अपडेट कर ली, सब कुछ हो गया, लेकिन फिर भी मतलब it is not working anyhow. So कल देखते हैं उसका अगर कुछ और ऑल्टरनेटिव निकल पाता है तो ठीक है। चलो, तो ये आप देख सकते हैं यूट्यूब के ऊपर जो भी सेशंस हुए हैं उनको देखने के लिए आपको क्या करना है, यूट्यूब के जो भी सेशंस हैं उनको देखने के लिए आपको wifistudy जो चैनल है इस चैनल पे आपको जाना है। wifistudy चैनल जैसे ही आप ओपन करेंगे तो चैनल्स पे, चैनल पे आपको ऊपर ऐसे टैब दिखाई देते हैं। यहाँ पे आपको होम का दिखेगा, यहाँ पे आपको वीडियोस का दिखेगा और यहाँ लिखा होगा प्ले लिस्ट्स। तो आपको प्ले लिस्ट के ऊपर जाना है। जैसे ही आप प्ले लिस्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो प्ले लिस्ट वाला पेज खुल जाएगा। फिर उसमें प्ले लिस्ट जो है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे रेलवे, फिर रेलवे की कुछ क्लासेस जो है इनकी प्ले लिस्ट बनी हुई होंगी। फिर आपको दे रखा होगा SSC सीजीएल का दे रखा होगा, उनकी प्लेलिस्ट बनी हुई होगी। ऐसे आप नीचे जाएंगे तो वहां पे आपको दिखेगा SSC JE दिखाई देगा। वहां पे SSC JE, SSC JE के अंदर आपको सिविल की जो प्लेलिस्ट है 2000 जो अभी रिसेंट चल रही है 20 वाली, वो 19 वाली, 18 वाली आपको सारी दिख जाएंगी। तो उस प्लेलिस्ट को ओपन करना है आपको, उस प्लेलिस्ट को आपको ओपन करना है। और जैसे ही उस प्लेलिस्ट को आप ओपन करेंगे तो प्लेलिस्ट को ओपन करते ही आपके पास प्लेलिस्ट जो खुलेगी, उस प्लेलिस्ट के ऊपर यहाँ पर प्लस का बटन बना होता है, प्लस का साइन होता है, तो उसको आप क्लिक कर दीजिएगा। प्लस का जो साइन होता है उस प्लेलिस्ट का, उसको आप क्लिक कर दीजिएगा। तो आपका जो फोन है उस फोन के अंदर आपके यहाँ पे माई लाइब्रेरी लिखा होता है, माई लाइब्रेरी करके, तो वो माई लाइब्रेरी के अंदर वो प्लेलिस्ट ऐड हो जाएगी। तो आपको रोज रोज जाके ऐसे ढूंढना नहीं पड़ेगा कहाँ कौन सी क्लास पड़ी है, कहाँ वीडियो है। आपको यूट्यूब खोलना है, माई लाइब्रेरी में जाना है, वहाँ वो प्लेलिस्ट दिखेगी। तो उस प्लेलिस्ट के अंदर अभी जो करंटली प्लेलिस्ट चल रही है उसमें डेली डेली क्लास ऐड होती रहती है, तो आपको वहीं एक जगह पर सारी क्लासेस जो है वो देखने को मिल जाएंगी। तो माई लाइब्रेरी में आप अपनी प्लेलिस्ट जो है उनको ऐड कर लीजिए, ठीक है। प्लस पे कल से क्लास शुरू हो जाएगी, आपको बता दिया। तो आप सब्जेक्ट्स देख सकते हैं दोस्तों। जितना अपने पास एडिशनल टाइम बच जाएगा उस एडिशनल टाइम में अपन रिवीजन्स करेंगे, रिवीजन्स करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ये सब करेंगे। तो आप जो नए दोस्त हैं जिन्होंने लेट ज्वाइन किया है वो देख सकते हैं कि कहाँ पर कौन कौन से सेशंस जो हैं वो हो चुक हो चुके हैं और कौन से जो है अपकमिंग आने वाले हैं। इसके अलावा स्पेशल क्लासेस में जा सकते हैं, वहाँ पे आपको अलग अलग सब्जेक्ट्स के ईएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो वो आपके ऊपर है, वो आपके एफर्ट्स हैं जितना आप कर सकते हैं। जैसे लॉकडाउन में हमने बहुत सारी क्लासेस रखी हैं। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज का हमारा जो टॉपिक है that is plane table surveying. Plane table surveying छोटा सा टॉपिक है। इस टॉपिक के अंदर जो ज़्यादातर चीज़ें पूछी जाती हैं वो आपसे बिल्कुल बेसिक बेसिक सी चीज़ें, इसके मेथड्स जो हैं इनके ऊपर स्टेटमेंट बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाते हैं। न्यूमेरिक पोर्शन को इतना खास है नहीं इस इस टॉपिक से, तो छोटा सा टॉपिक है, जल्दी से बात कर लेते हैं। Plane table surveying के अंदर जैसा कि नाम बता रहा है, प्लेन टेबल का आप यूज करते हो और सर्वे जो आप कर रहे हो टेबल की हेल्प से आप कर रहे हो यहाँ पर। तो एक ग्राफिकल मेथड है। इस ग्राफिकल मेथड के अंदर आप फील्ड वर्क जो आप कर रहे हो और जो शीट पे प्लॉट करने का काम होता है, जो पेपर के ऊपर जो प्लॉट कर रहे हैं आप, ड्राइंग बना रहे हैं, उसका जो काम है वो एक साथ चलता है, एक साथ आप साइमल्टेनियसली कर रहे हो। छोटा एरिया जो होता है रिलेटिवली उसके लिए आप करते हो, स्मॉल एरिया के लिए आप यूज करते हो। और इसका जो स्केल आप यूज कर रहे हैं that is medium scale के आसपास आप इसको इस्तेमाल करते हैं। Before starting plane table surveying, at first control stations are established to cover entire area, then a suitable scale is decided. जो भी आपको जिस एरिया का आपको सर्वे करना है उसके आप कंट्रोल पॉइंट्स जो हैं वो आप सेटअप कर लेते हैं। फिर उसके बाद Plane Table Surveying आप स्टार्ट करते हो। After that, surveyor starts collecting details from either of the point and traverses all stations. एक स्टेशन से शुरू करके उसके बाद सारे जो स्टेशंस हैं उनको ट्रैवर्स करते हैं।
प्लॉट करते हैं। Elevation of points of observation are determined with the help of levelling, Indian clinometer and telescopic alidade. तो अगर आपको अलग अलग पॉइंट्स हैं उनके एलिवेशंस भी अगर आपको बताने होते हैं तो आप ये क्लिनोमीटर की हेल्प से या फिर टेलीस्कोपिक जो एलिडेड होता है जिससे आप इंक्लाइंड एंगल्स जो है वो आप मेजर कर सकते हो, तो आप इनका इस्तेमाल करके एलिवेशंस आप बता सकते हो। Plane table surveying के एडवांटेजेस की बात करें तो एडवांटेजेस में आता है कि सबसे पहला एडवांटेज आपको पता है कि आप वहीं पे फील्ड के ऊपर ही प्लॉट कर देते हो, फील्ड पे ही ऑब्जर्व किया, वहीं वहीं प्लॉट कर दिया, तो chances of missing observation, missing an observation जो कम हो जाते हैं। तो जो भी डिटेल्स आपने फील्ड पे देखी वो हाथों हाथ आपने पेपर के ऊपर प्लॉट कर ली वहीं पे। It is suitable for location of details as well as contouring for large scale maps. Large scale maps के लिए आप यूज कर रहे हो क्योंकि एरिया स्मॉल है तो स्केल आपका लार्ज हो जाएगा यहाँ पर, तो उसके लिए आप फील्ड के अंदर ये काम कर सकते हो। Plotting details can immediately get compared. आप इंस्टेंटली क्योंकि फील्ड में ही खड़े हो, जो आपने प्लॉट किया तो आप हाथों हाथ कंपेयर कर सकते हो कि हाँ ये जो आपकी प्लॉट की हुई चीज़ें हैं वो बिल्कुल सही है या नहीं है। तो एरर आने की जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं, एक्यूरेसी जो है वो अच्छी हो जाती है यहाँ पर। Contours and specific features can be represented and checked conveniently as the whole area is in the view. कि जो भी कंटूर्स आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जो भी कोई फीचर्स आपने रिप्रेजेंट किए हैं ड्राइंग के अंदर, तो आपको वो एक्चुअल में दिख रहे हैं ग्राउंड पर वहां पर, तो अच्छे से आप मतलब ये जो कोऑर्डिनेशन बैठ जाता है कि जो फील्ड डिटेल्स हैं वो पेपर के ऊपर मेंशन करने में। Only relevant details are located because the map is drawn as the survey progresses. Irrelevant details get omitted in the field itself. कौन सी ज़रूरी की डिटेल्स हैं, जैसे बहुत बार ऐसे होता है आप सर्वे कर रहे हैं तो अननेसेसरी डिटेल्स भी हम लिख के ले आते हैं कि हाँ जब आप फील्ड बुक में एंटर करेंगे तो हो सकता है इस डिटेल की ज़रूरत पड़े ना पड़े। तो जब आप वहीं पर ही प्लॉटिंग कर रहे हैं तो जो जो ज़रूरी की डिटेल्स हैं वही आप एंटर करेंगे, अननेसेसरी डिटेल्स आप एंटर नहीं करेंगे। The plane table survey is generally more rapid, जल्दी जल्दी हो जाता है, कोई खास भारी भरकम या फिर महंगे इक्विपमेंट्स के इस्तेमाल नहीं होता है इसके अंदर, तो लेस कॉस्टली होता है ये। As the instruments used are simple, not much skill for operation of instruments is required. ज़्यादा स्किल जो है उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है आपको अगर आप Plane Table Surveying जो आप कर रहे हैं उसके लिए। डिसएडवांटेज क्या है कि अगर बारिश हो रही है, फॉग है, क्लियर विजिबिलिटी नहीं है, तो ऐसे केस में आप Plane Table Surveying जो है वो नहीं कर सकते हैं। अगर आप बात करें दोस्तों बहुत ही बड़े एरिया की, लार्ज एरिया की अगर आप बात कर रहे हैं तो वहां पे ये मेथड जो है कभी-कभी इतना ज़्यादा एक्यूरेट जो है वो नहीं होता है। अगर आप बड़े, बहुत ही बड़े प्रोजेक्ट की बात कर रहे हो, लार्ज एरिया की अगर आप बात कर रहे हो, या जहाँ पे प्रिसीजन बहुत ज़्यादा चाहिए। इसके अंदर कोई फील्ड बुक तो मेंटेन की नहीं जाती है। सो अगर अलग-अलग स्केल पे आप प्लॉट कर रहे हो तो उसके लिए जो है अच्छा एक्सपीरियंस चाहिए।
The method requires large amount of time to be spent in the field. ठीक है, तो जो अंग्रेजी माध्यम वाले छात्र हैं उनके टैनिंग हो जाती है, तो वहां प्रॉब्लम है कि हाँ बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो फील्ड के ऊपर आपको देना पड़ेगा। Quality of the final map depends largely on the drafting capability of the surveyor, कि जो सर्वे कर रहा है उसके हाथ में ही है कि जो आपका सर्वे होके आएगा वो कैसा हुआ। सो फाइनल मैप जो है वहीं पे ही प्लॉट हो रहा है, वहीं पे ऑब्जर्वेशंस है आपके पास सारी। So it depends on the capabilities of the surveyor as well. This method is effectively in relative open country. ये जो इफेक्टिव होता है रिलेटिवली ओपन जो एरिया होता है, क्लियरली सारे पॉइंट सारे स्टेशंस क्लियरली विजिबल होते हैं आपको, वहां पर ये ज्यादा इफेक्टिव है। जहां पे हिंड्रेंस आएगा वहां पर इतना नहीं है। चलो नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट्स की बात करते हैं दोस्तों। तो इंस्ट्रूमेंट्स में सबसे पहले आपको चाहिए एक प्लेन टेबल चाहिए जिसके अंदर ड्राइंग बोर्ड लगा होगा और नीचे ट्राइपॉड स्टैंड होता है। एक प्लेन टेबल आपको चाहिए। उसके बाद एलिडेड चाहिए। एलिडेड कैसा होता है, जैसा कि आपको राइट साइड में दिखाई दे रहा है, ऐसा कुछ एलिडेड आपको चाहिए। एलिडेड में क्या होता है, एक टाइप से रूलर होता है, एक स्केल जैसा हमारे पास होता है, बस इसमें एक एंड पे आई वेन लगी होती है, एक एंड पे ऑब्जेक्ट वेन लगी होती है। तो आप क्या करते हैं, यहां से आई वेन से आप देखते हैं और आगे जो भी पॉइंट होता है उसको आप क्या करते हो, यहां पर साइट करते हो, इसके थ्रू आप ऐसे देखते हो। सो, एक तरफ आई वेन होती है, दूसरी तरफ आपके पास है ऑब्जेक्ट वेन. यहां पर होती है ये फ्यूडिशियल एज या फिर बिवेल्ड एज इसको हम बोलते हैं। ये वाली जो एज होती है, यहाँ पे आप डिस्टेंसेस जो हैं ये आप मेजर कर सकते हो, कोई भी दो पॉइंट आप शीट के ऊपर, ड्राइंग शीट के ऊपर जो आप मेंशन करते हो उसको। So an alidade is a straight edge ruler used for straight sighting the object. Object को साइट करने के लिए, देखने के लिए आप इसका इस्तेमाल करते हो। With object vane and sight vane with one of the edges is bevelled and graduated known as the fiducial edge. ये वाली एज जो है बिवेल्ड होती है यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से, और उसके ऊपर ये ग्रेजुएशंस होते हैं जिनसे आप जो है डिस्टेंस मेजर कर सकते हो ड्राइंग शीट का। The line passing through the slit of the eye vane joining the thin wire of the object vane and passing beyond is known as the line of sight of plane alidade. कि यहाँ से जो लाइन निकल के जा रही है और ऑब्जेक्ट वेन के थ्रू पास करती हुई आगे निकलती जा रही है, ये इसकी लाइन ऑफ साइट हो गई। सो, ये एलिडेड होता है, इससे हम क्या करते हैं, जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको हम क्या करते हैं, साइट करते हैं, देखते हैं इसको रख के। एक एंड जो होता है आपका आई वेन वाला, इसको हम पिवोट कर लेते हैं या पाइवोट कह लीजिए, इसको हम करेंगे पाइवोट करके फिर उसके बाद दूसरे एंड पे देखते हैं। जैसे अगर आप यहाँ पे खड़े हो गए, अगर आप यहाँ खड़े होके, ये आपके पास एलिडेड है, तो आपने यहाँ पे इसको पाइवोट किया और यहाँ पे आपका जो दोस्त खड़ा है, मान लीजिए यहाँ पे रेंजिंग रॉड रख के, तो आप इसको अगर साइट कर रहे हो तो आपने यहाँ, यहाँ पे पाइवोट करके इसको उसकी तरफ देखा, ऐसे करके रे ड्रॉ कर ली, यहाँ पे एक रे ड्रॉ कर लिया आपने। नेक्स्ट फिर आता है प्लम्बिंग फॉक। प्लम्बिंग फॉक क्या होता है, जो आपको राइट साइड में इमेज दिखाई दे रही है, एक प्लम्बिंग बॉब लगा होता है, उसके नीचे प्लम बॉब लगा होता है और यहाँ पर ये जो है यू शेप का जो होता है एक प्लम्बिंग फॉक लगा हुआ है। इसका काम क्या है कि जब आप फील्ड के ऊपर जा रहे हैं, ये आपके पास पूरा इतना बड़ा फील्ड है, इस फील्ड के ऊपर कोई एक पॉइंट है, इस पॉइंट पर आप जब इस टेबल को रखेंगे, इस पॉइंट पर जब आप इस टेबल को रखेंगे, प्लेन टेबल को, तो आपको ये इंश्योर करवाना है कि इसका जो सेंटर है वो बिल्कुल इसके ऊपर आए, टेबल का जो सेंटर है वो इस पॉइंट के जस्ट बिल्कुल मिड पे आए, या फिर जहां भी आप टेबल के ऊपर उस पॉइंट को शो कर रहे हो, आप आपने ड्राइंग में मान लीजिए ये आपका एक्चुअल जिस एरिया पे आप सर्वे करने जा रहे हो वो एरिया है, इस पॉइंट पर ए बी सी डी ये स्टेशंस हैं। तो अगर आपने प्लेन टेबल को रखा है कहां पर, ए पर, तो ये जो ए पॉइंट है और जो शीट में आपने ए पॉइंट दिखा रखा है वो दोनों एक दूसरे के बिल्कुल एक वर्टिकल लाइन के अंदर होने चाहिए। ये दोनों वर्टिकल लाइन में एग्जैक्टली होना चाहिए। जैसे आप यहाँ पे देखिए कि अगर आप ये कहते हैं यहाँ पे अगर पॉइंट ए है तो आपकी ड्राइंग के अंदर जो पॉइंट ए है वो एग्जैक्ट इसके ऊपर प्लॉट हो। जरूरी नहीं है हमेशा टेबल को हम उसके सेंटर में ही प्लॉट कर रहे हैं, जहां पे पॉइंट्स हैं, जहां पे वो पॉइंट है ये सेम वर्टिकल लाइन पर आना चाहिए। तो आप अपनी ड्राइंग शीट में जहां पॉइंट ए डिपिक्ट करेंगे उसके जस्ट नीचे वो होना चाहिए अगर प्लेन टेबल वहां रखी हुई है तो। ठीक है, मिड पॉइंट नेसेसरी नहीं है, बस मतलब कहने का ये था मेरा कि जो पॉइंट है ग्राउंड के ऊपर वो एग्जैक्टली शीट के ऊपर जो पॉइंट आपने प्लॉट किया है उसको बिल्कुल कोइंसाइड करना चाहिए। A plumbing fork is a U-shaped piece of metal or a wooden frame. The end of one of its arm is pointed and the other arm is having an arrangement for hanging plumb bob. Plumb bob hang किया है तो वो डेफिनेटली ग्रेविटी की डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन में पॉइंट करेगा वो। The frame is constructed in such a way that the tip of the pointed arm and the plumb line lie in the same vertical line. इस प्लम्बिंग फॉक को इस तरीके से ही बनाया जाता है कि ये जो शार्प वाली एज है यहां से लेके ये जो लाइन बने, ये लाइन बिल्कुल इस प्लम बॉब वाली लाइन के अलोंग ही आए।
At the time of use the pointed arm is placed on the table. ये पॉइंटेड आर्म जो है इसको तो टेबल पे रख देते हैं, दूसरे वाली आर्म जो है उसको नीचे लग-, लगा देते हैं आप, उस पर प्लम बॉब लटका देते हैं। प्लम बॉब जो है वो वर्टिकल नीचे की डायरेक्शन में पॉइंट करता है, तो आप इस तरीके से जो ग्राउंड का पॉइंट होता है उसको आप एक्चुअल में, उसको आप एक्चुअल में टेबल के ऊपर ला सकते हैं, उसको आप एक्चुअल में टेबल पर ला सकते हैं। ठीक है, next spirit level. Spirit level की अगर हम बात करें दोस्तों तो स्पिरिट लेवल आप क्या कर रहे हो, जो आपके पास प्लेन टेबल है उस प्लेन टेबल के अंदर वो प्लेन टेबल लेवल्ड है या नहीं है ये चेक करने के लिए, हॉरिजॉन्टल है या नहीं है प्रॉपरली, तो उसको चेक करने के लिए आप स्पिरिट लेवल जो है इसको कम से कम दो डायरेक्शन के अंदर रख के आप इस बबल को चेक कर लेते हो कि ये सेंटर में है, है या नहीं है। It consist of a flat base tube with a small bubble, इधर सर्कुलर और ट्यूबुलर इन शेप, या तो सर्कुलर होगा या फिर ट्यूबुलर होगा शेप के अंदर। ये जो बबल यहाँ पर इसके अंदर प्रेजेंट होता है। It is used to check the level of plane table by placing it on the board in two position at right angles to each other. एक बार उसको आप ऐसे रख लिया, दूसरी बार आपने इस डायरेक्शन में उसको रख लिया, ये चेक कर लिया कि हाँ ये टेबल जो है वो प्रॉपरली लेवल्ड है या नहीं है। When the bubble tube remains in the center at any point on the table, it is considered to be properly leveled. फिर आता है दोस्तों कंपास। कंपास जो आप यूज करते हो, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि कौन सा कंपास आप यूज करते हो और किस काम के लिए आप यूज करते हो। तो कंपास जो आप यूज करते हो वो आप यूज करते हो trough compass. Plane table surveying के अंदर जो कंपास आप यूज करते हो वो कैसा कंपास होता है, ट्रफ कंपास आप यूज करते हो। ट्रफ कंपास का काम क्या है कि अगर आपने, जैसे ये फील्ड है आपके पास, इतना बड़ा फील्ड है, इस फील्ड के ऊपर this is station A, this is station B, this is C, this is D. अब आपको पता है कि नॉर्थ डायरेक्शन जो है वो यहाँ है। मान लीजिए आपने नॉर्थ को इधर प्लॉट कर रखा है, जरूरी नहीं है कि अगर नॉर्थ जो है हमेशा ऊपर ही बनाए हम इसको, एक्चुअल में जिस फील्ड पे आप खड़े हैं हो सकता है नॉर्थ जो है वो इस डायरेक्शन में हो, जिस भी डायरेक्शन में है। Let us से कि नॉर्थ को मान लेते हैं यहाँ कुछ, आपने नॉर्थ को कुछ ऐसे मार्क कर रखा है कि नॉर्थ जो है वो इस डायरेक्शन में है एक्चुअल में। अब जब आप ड्राइंग आप बना रहे हो, अब आपने इसकी ड्राइंग बनानी शुरू की, तो ड्राइंग में पहले आपको नॉर्थ इसमें मार्क करना होगा कि नॉर्थ कौन सी डायरेक्शन में है। तो आपने लिख दिया कि नॉर्थ जो है वो इस डायरेक्शन में है, आपने ट्रफ कंपास की हेल्प से आपने बता दिया उसमें। अब क्या हो रहा है, आपने ए पॉइंट के ऊपर टेबल रखा, आपने ए पॉइंट के ऊपर टेबल जो है यहाँ पर इसकी सेंटरिंग की, फिर उसके बाद आप जा रहे हैं बी पर, तो ए पर तो आपने ठीक है यहाँ पे मार्क कर दिया कि यहाँ से यहाँ नॉर्थ जो है इस डायरेक्शन में है। अब बी पर आप जा रहे हैं, सी पर आप जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि बी पे जाके आप टेबल जो है वो इस तरीके से घुमा देंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए। जो अलाइनमेंट रहेगा वो अलाइनमेंट ऐसे ही रहेगा कि हमेशा उसका ओरिएंटेशन जो इनिशियली दो लाइन एक्चुअल में फील्ड में है वो दो लाइन एक्चुअल में जो शीट के ऊपर है वो भी पैरेलल ही आए इसके, या ये कह लीजिए टेबल हमेशा ओरिएंटेड ही रहे। यही plane table surveying का क्या होता है, प्रिंसिपल होता है कि अगर नॉर्थ जिस डायरेक्शन में आपने डिपिक्ट कर दिया, मार्क कर दिया, वो उसी को पैरेलल करते हुए उसी डायरेक्शन में ओरिएंट करते हुए उसको आप आगे बढ़ेंगे। ठीक है, so the side of trough compass should be parallel and and plane plane such that they can be used as ruler or for placing the compass such that it coincide with the line already drawn in north south direction। ये जो आपको यहाँ पे साइड जो दिखा रखी है इसकी, ये वाली साइड, ये प्लेन होनी चाहिए। ये कह रहे हैं कि आप रूलर की तरह उसको इस्तेमाल कर सकते हो, साथ ही साथ में जो आपने नॉर्थ वाली लाइन ड्रॉ की है उसके अलोंग आप उसको अलाइन कर सकते हो चेक करने के लिए। नेक्स्ट आता है आपके पास ड्राइंग पेपर। ड्राइंग पेपर अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, श्रिंकेज उसके अंदर कम आए, मॉइस्चर इफेक्ट जो है, ह्यूमिडिटी, टेम्परेचर, इनके इफेक्ट उसके अंदर कम आए, ठीक है। और वो विद टाइम, क्योंकि आप उसके अंदर इक्विपमेंट्स उसके ऊपर रखे हुए हैं, एलिडेड को बार बार आप उसके ऊपर यूज कर रहे हो, घुमा रहे हो, तो रबिंग के कारण जो है वो खराब ना हो, पेपर फट ना जाए, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखते हैं। क्योंकि पेपर के ऊपर कंट्रोल जेड वाला सिस्टम तो है ही नहीं कि वो हट जाए, डिलीट हो जाए, कुछ गलत हो गया तो, तो उसके लिए ध्यान रखना होता है। Principle of plane table surveying क्या है? Plane table surveying का प्रिंसिपल अभी अभी मैंने आपको बताया कि जो फील्ड के ऊपर जो लाइंस हैं, अगर फील्ड के ऊपर एक्चुअल लाइन ए बी जो है वो अगर कुछ इस तरीके से ड्रॉन है, तो आपका प्लेन टेबल जो है उसके ऊपर जो लाइन ए बी आप ड्रॉ करेंगे, ये दोनों एक दूसरे के क्या होने चाहिए, पैरेलल होने चाहिए। So plane table surveying is based on the principle that line drawn during plotting always lie parallel to the corresponding lines actually present on the ground. जो आप टेबल पे ड्रॉ कर रहे हो at any time they should be parallel to the actual lines. ठीक है, नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट को सेट करना, तो उसके लिए आप क्या करते हैं, सबसे पहले आपके पास ट्राइपॉड स्टैंड है, तो ट्राइपॉड स्टैंड जो है उसके ऊपर आप क्या कर देते हो, ये जो ड्राइंग बोर्ड है उसको फिक्स करोगे, उसके ऊपर शीट्स जो है क्लिप्स की हेल्प से आप सेट कर लेते हो। आपको क्या करना है, इसकी लेवलिंग करनी है। लेवलिंग क्यों करनी है, ताकि ये टेबल जो है वो परफेक्टली हॉरिजॉन्टल रहे। टेबल जो है क्या रहे, वो परफेक्टली हॉरिजॉन्टल रहे।
टेबल अगर हॉरिजॉन्टल है, लेवल्ड है, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, जो पॉइंट है, जिस पॉइंट के ऊपर आपने रख रखा है उस पॉइंट को आप क्या करते हो, वो टेबल के ऊपर या उस शीट के ऊपर आप क्या करते हो, उसको प्लॉट करते हो, उसके ऊपर उसको क्या करके ले आते हो, सेंटरिंग करते हो आप उसकी। तो जो फील्ड का पॉइंट है उसको एग्जैक्ट जो आपका शीट है, ड्राइंग शीट जो है, उसके पॉइंट के साथ कोइंसाइड करवा रहे हैं आप यहाँ पर। जैसे कि पिछले ड्राइंग में अगर आप देखें तो यहाँ पे आपके पास चार पॉइंट अगर ए बी सी डी थे और आप टेबल को अगर लेके आते यहाँ पर ए के ऊपर, तो आपका कुछ इस तरीके से ट्रैवर्स बना हुआ होता। तो इस ए जो है फील्ड के ऊपर एक्चुअल में जो ए पॉइंट है इसको आप शीट के ऊपर लेके आना, इसको आप क्या कह रहे हो, सेंटरिंग कह रहे हो यहाँ पे। The table should be so placed over the station on the ground that the point plotted on the sheet corresponding to the station occupied should be exactly over the station on the ground. फिर आप क्या करोगे, ओरिएंटेशन प्रॉपरली ओरिएंटेड होना चाहिए। प्रॉपरली ओरिएंटेड अगर नहीं है टेबल तो आपका जो ड्राइंग है वो खराब हो जाएगी। तो आप डायरेक्शन देखेंगे कि आपने नॉर्थ कहाँ पे मार्क कर रखा है, फिर उसी के अकॉर्डिंग आप ओरिएंट कर सकते हो। ओरिएंटेशन आप ट्रफ कंपास से भी कर सकते हो, बैक साइटिंग से भी कर सकते हो। कि बैक साइटिंग से कैसे कर सकते हो कि आपने देखा कि ए के ऊपर आपके पास यहाँ आपने रख लिया, अब हो सकता है आपने टेबल जो है वो टेढ़ा रख दिया होता, ऐसे रख दिया होता, तो आप कैसे चेक करते, उसको ऐसे एडजस्ट करो आप कि जो ए बी लाइन है वो इससे कोइंसाइड कर जाए, ए सी लाइन इससे कोइंसाइड कर जाए, इस तरीके से आप जो है चेक कर सकते हो। फिर पॉइंट्स को साइट करना है आपको। सो मेथड ऑफ ओरिएंटेशन में ट्रफ कंपास आपके पास आता है। ट्रफ कंपास से आप क्या करते हो कि आपने ये आपके पास टेबल, यहाँ पे आपने ट्रफ कंपास रखा, ट्रफ कंपास रख के आपने देख लिया कि यहाँ नॉर्थ डायरेक्शन कहाँ बन रही है, तो नॉर्थ आपने ऐसे प्लॉट कर दी, लाइन ड्रॉ कर ली। तो जब जब आप उस टेबल को उठा के कहीं भी लेके जाएंगे तो उस जगह पे जाके आप नॉर्थ से उसको बस अलाइन करके और उसके बाद अपना जो आगे का प्रोसेस है वो शुरू कर लेंगे। या फिर by back sighting, back sighting से आप कैसे कर सकते हैं, in this method plane table is oriented by back sighting on previous station, पिछले स्टेशन की तरफ देख के आप उसको अलाइन कर सकते हैं। अब प्लेन टेबल सर्वे के अलग अलग मेथड्स हैं, चार मेथड आपको बता रखे हैं, method of radiation, method of intersection. ये दो मेथड जो हैं इन चारों में से ये दो मेथड हैं आपको जो फील्ड की डिटेल्स हैं उनको टेबल में प्लॉट करने के काम आते हैं। मेथड ऑफ रेडिएशन और मेथड ऑफ इंटरसेक्शन इसमें काम आते हैं। उसके बाद दो मेथड जो आपके पास है, method of traversing, method of resection, इनके अंदर आप क्या कर रहे हैं, इन मेथड्स के अंदर आप जो प्लेन टेबल स्टेशन है उसको शीट के ऊपर कैसे प्लॉट करना है ये आप देख रहे हैं यहाँ पर। So the first the first two are employed for locating the details and other two are used for locating plane table station. Plane table station आप एक्चुअल में टेबल कहां पर है उसको प्लॉट करने के लिए हम यूज करते हैं।
The method of radiation and the method of intersection are employed to locate objects and features present in the area of survey. The method of traversing is used to plot the network of station and method of resection is employed to determine and to plot the location of the plane table as well as to orient the table simultaneously. So method of resection orientation के भी काम आ रहा है, प्लेन टेबल कहाँ पर है उस लोकेशन को भी पता करने के काम आ रहा है। पहला आता है method of radiation. Method of radiation में आपने क्या किया, प्लेन टेबल को जो है एक जगह रख लिया, फिर उसके बाद आपने क्या किए, जो भी कंट्रोल पॉइंट्स आपने सेटअप किए हैं, जितने एरिया के ऊपर आपको सर्वे करना है, लेटेस्ट से वो कंट्रोल पॉइंट्स आपने ए बी सी डी देख लिए। अब जहां पर आपका प्लेन टेबल रखा हुआ है वहां से आपने एलिडेड रखा और ए पॉइंट की तरफ देखा और एक रे ड्रॉ कर ली। सिमिलरली आपने पी पॉइंट पर एलिडेड जो है उसको ऐसे रखा, यहाँ पे पाइवोट कर दिया, मतलब एक एंड जो है इसका ये एलिडेड, अब कुछ ऐसा आप थ्री डी में इमेजिन कर लो कि ये पी पॉइंट के ऊपर आप खड़े हैं, पी पॉइंट पे इसको पाइवोट कर दिया, मतलब एक एंड जो है ये तो फिक्स कर दिया यहाँ पे, अब दूसरे से आप उसको ऐसे देखने की कोशिश कर रहे हो। तो आपने यहाँ से जब देखा इसको कुछ ऐसे, तो आपने ए की तरफ ऐसे रे ड्रॉ कर लिया। आपके पास ये जो पेपर है उसके ऊपर आपने ऐसे रे ड्रॉ कर दिए ए की तरफ, तो यहाँ पे एक रे आ गई आपके पास। सिमिलरली पी से बी की तरफ ड्रॉ कर ली, पी से सी की तरफ कर ली, पी से डी की तरफ ड्रॉ कर ली, और फिर उसके बाद डिस्टेंस आपने एक्चुअल फील्ड में आप चेन या टेप से मेजर कर सकते हैं कि पी से लेके बी तक का डिस्टेंस कितना है। फिर स्केलिंग करके आप इसके ऊपर आर्क ड्रॉ कर लो कि हाँ इतने इतना डिस्टेंस जो है ये आ गए आपके पास। फिर उसके बाद इनको ज्वाइन कर दो, इनको ज्वाइन कर दोगे तो आपके पास A B C D E जो पूरा ट्रावर्स है वो आ जाएगा। Next, in this method, instrument is set up at a station and rays are drawn to various stations which are to be plotted. Then distances are cut on suitable scale after actual measurement. Distances काट लेते हैं आप। It is suitable for small area, छोटे एरिया के लिए suitable होता है। This method is convenient if telescopic or digital alidade is used. Digital alidade या फिर आप टेलीस्कोपिक एलिडेड अगर यूज करते हो तो ये कन्वीनियंट है। Otherwise it is effective when associated with tachometer या फिर इलेक्ट्रॉनिक जो डिस्टेंस मेजरमेंट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो आप यूज करें हॉरिजॉन्टल डिस्टेंसेस को मेजर करने के लिए, तो आप एक्यूरेसी जो है, एक्यूरेसी से आप सारी चीज़ें जो है वो प्लॉट कर पाएंगे। नेक्स्ट आता है मेथड ऑफ इंटरसेक्शन। दो पॉइंट्स हैं आपके पास ए और बी, ये दोनों पॉइंट जो हैं वो कहाँ है, एक बीच में कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ गया, जैसे कोई रिवर आ गई उसके उस तरफ है, तो आपको क्या करना है, उनको अगर प्लॉट करना है तो कैसे आप बता पाएंगे या डिस्टेंस मेजर कैसे कर पाएंगे, तो उसके लिए आप क्या करते हैं, दो स्टेशन पी या क्यू ले लेंगे, ऐसे ले लेंगे पी या क्यू जो पी क्यू डिस्टेंस आपको पता हो, पी क्यू डिस्टेंस आपको पता है। तो आपने क्या किया, पी के ऊपर टेबल रखा, पी पे टेबल रखने के बाद आपने इसकी लेवलिंग सेंटरिंग ये करवा दी।
अब आप क्या कर रहे हैं, पी से देखेंगे ए की तरफ, पी से लेके ए की तरफ आपने देखा, रे ड्रॉ कर ली, पी से बी की तरफ देखा, रे ड्रॉ कर ली। पी क्यू लाइन की लेंथ आपको ऑलरेडी पता है और पी क्यू की तरफ भी आप एक रे ड्रॉ करके लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फिर टेबल को रख लेंगे आप कहाँ पे, क्यू पे। अब क्यू पे जब आपने टेबल को रखा तो ये दो रे ऑलरेडी ड्रॉ थी, जो पी से हमने ए बी की तरफ देखा था वो दो रे ऑलरेडी ड्रॉन है यहाँ पर। अब आप क्यू से देखो किसकी तरफ, ए की तरफ, फिर क्यू से देखो आप किसकी तरफ, बी की तरफ। तो अब ये जहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं वो आपके पॉइंट आ गए स्मॉल ए और स्मॉल बी, और इनको आप ज्वाइन कर दो। तो इस मेथड के अंदर आप क्या कर रहे हो, एक ऐसे पॉइंट को लोकेट कर रहे हो, कैसे, दो रेज को इंटरसेक्ट करवा के। ये आपको दिख रहा है यहाँ पर एक रे ये थी, दूसरी रे ये थी, तो इस पॉइंट को आपने कैसे लोकेट किया, दो रेज को इंटरसेक्ट करवा के। एक रे आपके पास ये थी, दूसरी रे आपके पास ये थी, तो इन दोनों को इंटरसेक्ट करवा के आपने पॉइंट बी जो है ये प्लॉट किया। So in this method locating of a point on the drawing sheet is done by intersecting two rays drawn from two different station. दो डिफरेंट स्टेशन से आपने ड्रॉ किया, इसको ग्राफिकल ट्रायंगुलेशन भी हम कहते हैं। ये तब प्रेफर करते हैं हम जब डिस्टेंस बिटवीन स्टेशन बहुत ज़्यादा हो और स्टेशन जो हैं वो इनएक्सेसिबल हो या ग्राउंड जो है वो बिल्कुल अनड्यूलेटिंग हो, प्लेन ग्राउंड जो है वो ना हो। तीसरा मेथड आता है method of traversing. This method of plane table surveying is used to plot a traverse in cases stations have not been previously plotted by some other method. अगर स्टेशन को ऑलरेडी प्लॉट नहीं कर रखा है तो उस केस में आप मेथड ऑफ ट्रैवर्सिंग जो है वो यूज करते हो। कौन कौन से स्टेशंस को ट्रैवर्स करना है, किसका ट्रैवर्स बनाना है। ट्रैवर्स क्या होता है, क्लोज नेटवर्क है लाइंस का, जिससे आप एक पॉलीगन बना रहे हैं, वो ओपन भी हो सकता है, क्लोज भी हो सकता है। So the stations are plotted by method of radiation by taking back sight on the preceding station and a foresight on the following station. तो बैक साइट फोर साइट लेते हुए आप ट्रैवर्स जो है ये आप बना लेते हो। टैक्योमेट्रिक मेथड से आप जो है डिस्टेंसेस कैलकुलेट करते हो यहाँ पर। तो इसमें आपने क्या किए, मान लीजिए चार स्टेशन आपने सेट कर लिए, चार ट्रैवर्स स्टेशन है ए बी सी डी, इनको क्या करेंगे आप प्लॉट करने वाले हैं ड्राइंग पे। तो आपने सबसे पहले ए जो है ए के ऊपर टेबल रखा और आपने क्या किया, ए के ऊपर एलिडेट जो है उसको पाइवोट करते हुए डी की तरफ देख के रे ड्रॉ कर ली। फिर ए के ऊपर एलिडेट को पाइवोट किया, बी की तरफ देखा, रे ड्रॉ कर ली। इसी तरीके से आप चले गए बी पे रख के अब टेबल को, तो बी जो स्मॉल बी पॉइंट था, इस स्मॉल बी पॉइंट को कैपिटल बी वाले पॉइंट के ऊपर आपने क्या करवा दिया, सेंटरिंग करवा दी। फिर बी से आप देखेंगे किसकी तरफ, सी की तरफ, और आप ये चेक कर सकते हैं ओरिएंटेशन करवाने के लिए कि क्या आपका टेबल जो है वो प्रॉपरली ओरिएंटेड है। तो इसको चेक करने के लिए बी से लेके ए की तरफ रे ड्रॉ कर दो, तो ये इस लाइन के बिल्कुल पैरेलल आनी चाहिए। तो सी आपने प्लॉट कर दिया, अब टेबल को ले जाओ सी पर। टेबल को सी पर ले जाने के बाद आपको क्या करना है, सी से डी की तरफ देखते हुए रे ड्रॉ कर दो, तो आपके पास ए बी सी डी जो ट्रावर्स है ये पूरा बन के आ गया। सारे स्टेप्स आपको यहाँ पर सामने विजिबल हैं।
नेक्स्ट आता है method of resection. Method of resection is a part of, या फिर मेथड ऑफ रिसेक्शन हम कहाँ यूज करते हैं, ऐसा क्वेश्चन ssc में पूछा गया है, तो आप plane table surveying में आप यूज करते हैं, सिंपल आंसर इसका। So this process of determining location of station occupied by the plane table with reference to stations which are already plotted on the drawing sheet. अब मेथड ऑफ रिसेक्शन की जरूरत कहाँ पे पड़ेगी, जहां पर आप स्टेशंस ऑलरेडी और बहुत सारे स्टेशन आप अपनी ड्राइंग शीट पर प्लॉट कर चुके हो। अब आपने टेबल कहाँ रख रखा है, उस पॉइंट को अगर आपको शीट के ऊपर प्लॉट करना है तो आप उसके लिए मेथड ऑफ रिसेक्शन यूज कर रहे हो। तो रिसेक्शन बाय कंपास के अंदर आपके पास क्या है, सी वो स्टेशन है जहां पे आपने इंस्ट्रूमेंट रख रखा है, C is the instrument station to be located. A B ऐसे स्टेशंस हैं जो आपको दिख रहे हैं, विजिबल स्टेशंस हैं और ऑलरेडी ड्राइंग शीट के ऊपर स्मॉल ए और स्मॉल बी की फॉर्म में प्लॉटेड है। Capital A capital B field के ऊपर है, स्मॉल ए स्मॉल बी आपने ड्राइंग शीट पर ऑलरेडी प्लॉट कर रखा है। तो आपको जो कैपिटल सी पॉइंट है जो फील्ड पे है जहां पे आपने टेबल रख रखा है उसको प्लॉट अगर करवाना है तो आप क्या करते हैं, स्मॉल बी से लेके कैपिटल बी की तरफ देखो, स्मॉल ए से कैपिटल ए की तरफ देखो और रे ड्रॉ कर लो। स्मॉल बी से कैपिटल बी की तरफ देखते हुए रे ड्रॉ कर लो। जैसे आपने स्मॉल बी से ऐसे कैपिटल बी की तरफ देखा, एक रे ड्रॉ कर दी, तो ये जहां पे आके मीट करते हैं उसे आप क्या कहते हो, इसे आप कह देते हो सी स्टेशन। जो रिसेक्टर्स आए, जो पीछे की तरफ आ रहे हैं, रिसेक्टर जो आ रहे हैं उनके इंटरसेक्शन से, या फिर आप ये कह लीजिए ये हमारा मेथड ऑफ रिसेक्शन हो गया, पॉइंट सी आपने यहाँ पर प्लॉट कर लिया। बैक साइटिंग से आप क्या कर सकते हो, सी को आप प्लॉट कर सकते हो। बैक साइटिंग से कैसे प्लॉट कर सकते हो कि आपके पास स्मॉल ए और स्मॉल बी ड्राइंग शीट पर ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो आपने ए पे ले जाके क्या रखा, टेबल रखा, फिर उसके बाद आपने बी की तरफ देख के इसको अलाइन कर लिया और सी की तरफ एक रे ड्रॉ कर दिया आपने। फिर उसके बाद आप क्या कर रहे हैं, टेबल को आप क्या कर लीजिए, एक रफ आइडिया ए से लेके सी तक का जो डिस्टेंस है वो आप सी वन जो है वो आप ड्रॉ कर सकते हो यहाँ पर। After that you move that table to C, C पे जाके आपने मूव किया इसको और फिर बी से साइड किया इस तरफ, ए के अलोंग अलाइन करते हुए बी से आपने क्या कर लिया, इसको साइड कर लिया। तो जहां पे आके ये इंटरसेक्ट कर जाएगा वो आपका एक्चुअल पॉइंट जो है सी हो जाएगा। ये हो जाएगा resection by back sighting. Next आता है resection by three point problem. Three point problem क्या है कि आपके पास तीन स्टेशंस हैं, capital X, capital Y, capital Z, ये ड्राइंग पे ऑलरेडी प्रेजेंट है in the form of small x, small y, small z. आप क्या करो, स्मॉल एक्स से कैपिटल एक्स की तरफ रे ड्रॉ कर दो, स्मॉल वाई से कैपिटल वाई की तरफ, स्मॉल जेड से कैपिटल जेड की तरफ, ऐसे ये रेज ड्रॉ कर दो। तो ये तीनों आके जिस पॉइंट पर मिल जाएंगी वो पॉइंट आपका आ जाएगा कि आपका टेबल कहाँ रखा हुआ है। स्मॉल एक्स से कैपिटल एक्स की तरफ, स्मॉल वाई से कैपिटल वाई की तरफ, स्मॉल जेड से कैपिटल जेड की तरफ अगर आप रेज ड्रॉ करोगे और उन रेज को पीछे की डायरेक्शन में आप ले जाओगे एज अ रिसेक्टर, तो आपको पॉइंट पी जो है वो मिल जाएगा। So if capital X, capital Y, capital Z are well defined objects present in the field whose plotted positions are small x, small y and small z, if plane table is oriented correctly, the three resectors capital X, X, capital Y, Y and capital Z, Z gets intersected at a point P, which presents the location of the plane table station capital P on the drawing sheet. अगर आप ऐसा करते हैं और वो एक पॉइंट पर आके ना मिले, ऐसा करते हैं और वो एक पॉइंट पे आके ना मिले, तो एक ट्रायंगल बन जाता है बीच में, जिसे कि हम क्या कहते हैं, ट्रायंगल ऑफ एरर कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रायंगल ऑफ एरर बोलते हैं। जितना ज़्यादा बड़ा ये ट्रायंगल होगा उतना ही एरर आपका ज़्यादा होगा। तो हम इस तरीके से एडजस्ट करने की कोशिश करते हैं कि इस एरर को बिल्कुल एक पॉइंट के फॉर्म में ले आओ, यानी कि आप एग्जैक्ट लोकेशन जो है प्लेन टेबल की आप बता पाओ। तो धीरे धीरे इटरेशन जो आप करते हैं उसके थ्रू आप उसको सॉल्व कर लेते हैं। सो प्लेन टेबल स्टेशन में इतनी बातें जो हैं वो आपसे पूछते हैं। टू पॉइंट प्रॉब्लम क्या होती है, थ्री पॉइंट प्रॉब्लम क्या होती है। दो आपके पास स्टेशन ऑलरेडी है तो टू पॉइंट वाला हो जाएगा, तीन आपके पास हैं ऑलरेडी, उनकी हेल्प से आप क्या कर रहे हो, एक पॉइंट जहाँ पर टेबल रखा हुआ है उसको प्लॉट कर रहे हो, तो ये आपकी थ्री पॉइंट प्रॉब्लम हो गई। रिसेक्शन क्या होता है आपको समझ आ गया, टेबल की लोकेशन पता करना शीट के ऊपर। और जो बाकी मेथड्स थे आपके, रेडिएशन मेथड हो गया, ट्रावर्सिंग हो गया, उनके अंदर आप प्लॉट कर रहे हो जो फील्ड की डिटेल्स हैं उनको इसके ऊपर। तो अभी के लिए इस सेशन में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं कल हमारे नेक्स्ट सेशन के अंदर। कल की जो टाइमिंग्स है मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, टू पी एम पे आपको जो है आरसीसी हम शुरू कर रहे हैं ssc प्लस के ऊपर, ठीक है, ssc प्लस के ऊपर आरसीसी शुरू हो रही है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मेरी प्रोफाइल पर जा सकते हैं। मेरी प्रोफाइल आपको Unacademy की ऐप के ऊपर संदीप ज्यानी सर्च करना है, वहाँ पे आपको प्रोफाइल दिख जाएगी, उसमें आपको ये कोर्स दिख जाएगा आरसीसी का, उस पर जाके आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पे ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है, फिर उसके बाद रेफरल कोड आपको यूज़ करना है संदीप डबल वन। अगर आप Unacademy ऐप पर नए हैं और स्पेशल क्लासेस देखना चाहते हैं तो वो स्पेशल क्लासेस चार बजे और छः बजे हो रही हैं। इनके अंदर हम पढ़ रहे हैं एनवायरनमेंट इंजीनियरिंग वन, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों, जो आपके पेपर वन और पेपर टू दोनों में काम आएंगे। उसके बाद आठ बजे कल सिविल वन ज़ीरो वन की क्लास रखेंगे दोस्त अपन, और दस बजे अपनी wifistudy की क्लास जो है ये चल ही रही है। Okay, thank you so much. So मिलते हैं कल हमारे नेक्स्ट सेशन में टू पी एम आरसीसी के लिए। तब तक के लिए take care, thank you so much, bye bye.